नमस्कार। संचरणीय बीमारी बैक्टीरियल और वायरल दोनों में से कोई भी हो सकता है। बैक्टीरियल अर्थात जीवाणु द्वारा संक्रमित होने पे उत्पन्न बीमारी और वायरल मतलब विषाणुओं द्वारा संक्रमित होने के कारण उत्पन्न बीमारी। संचरणीय का मतलब होता है कि वैसी बीमारी जो एक आदमी से दूसरे आदमी में फैलता है। अगर बैक्टीरियल डिजीज़ है तो उसको रिकवरी करना, रोकना और बचाव आसान होता है, क्योंकि साइंस ने एंटीबायोटिक्स की खोज कर ली है और हम एंटीबायोटिक्स लेकर bacteria को मार देते हैं। लेकिन अभी तक साइंस ने virus को मारने के लिए कोई दवा की खोज नहीं की है। क्यों नहीं की है खोज, इसको हम थोड़ा समझ लेते हैं। जब कोई bacteria हमारे शरीर के अंदर में जाता है तो वो दो सेल के बीच में छुप के रहता है। जब हम मेडिसिन लेते हैं तो मेडिसिन का इफेक्ट पड़ता है और वह मर जाता है। लेकिन जब कोई virus हमारे शरीर के अंदर जाता है तो वह सेल के अंदर चला जाता है, सेल को हाईजेक कर लेता है, सेल का जो भोजन होता है वो उस पर अपना अधिकार ले लेता है और रेप्लिकेट करना शुरू करता है और एक एक करके सेल डैमेज होने लगता है। शरीर के जिस ऑर्गन में infection होता है वहाँ के सेल डैमेज होने लगता है और आपका जो ऑर्गन्स है वो काम करना। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप कोई संचरणीय बीमारी से कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट करेंगे, चाहे वो बैक्टीरियल हो या फिर वायरल infection हो, और ख़ास करके कोरोना जैसे virus से भी आप खुद को कैसे बचा सकते हैं। इसके लिए हम कुछ आपको टिप्स बताते हैं। यह आयुर्वेद का ज्ञान है जो कि हमारे पूर्वजों द्वारा स्व अनुभूत है। सबसे पहला काम करना है, अभी चैत का महीना है, चैत के महीने में आयुर्वेद शास्त्रों में भी बोला गया है कि तिक्त रस का सेवन करना चाहिए। तो नीम का 10 से 12 पत्ती जो सॉफ्ट नेचर का होता है और दो काली मिर्च सुबह सुबह आपको लेना है और यह 12 से 15 दिन रेगुलर खाली पेट लेना है। ये लेने के एक घंटे तक आपको कुछ नहीं खाना है। जो पित्त प्रकृति के हैं उनको नीम का पत्ती सेवन नहीं करना है, उनको नीम का फूल सेवन करना है। रात को एक गिलास पानी में कुछ नीम के फूल डाल देना है, सुबह में उस पानी को फिल्टर करके पी जाना है। कोई भी virus हो या bacteria नाक के थ्रू या मुंह के थ्रू ही हमारे शरीर के थ्रू जाता है तो वह तुरंत श्वसन मार्ग के द्वारा फेफड़ा तक नहीं पहुंचता है।
अगर नाक के अंदर जा
वह नाक के जो नसल पैसेज है वो कंठ में ही रहता है कुछ समय तक, उसके बाद वो फिर आपको श्वास नली के माध्यम से लंग्स तक पहुंचता है। तो आपको करना क्या है, 100 एम एल सरसों के तेल में 5 एम एल लहसुन का रस मिला करके रखिए और जब भी आप घर से बाहर जाते हैं या घर में हैं फिर भी एक से दो बार तीन बार आप उसको हाथ में डिप करिए और फिर दोनों नाक में ऐसे लगा लीजिए। ऐसे लगाने से क्या हुआ कि जब भी कोई virus bacteria जाएगा तो वह वहाँ पे चिपक जाता है आपके श्वास नली में और नीचे तक नहीं जाएगा। दिन में दो से तीन बार आपको नस्य लेना है। अगर आप नस्य लेते होंगे तो यह आपको स्वानुभूत होगा कि जब हम नस्य लेते हैं तो वह नाक में डाला हुआ तेल मुंह में आ जाता है और देखेंगे कि जब डालते हैं तो बहुत सारा बलगम भी उसके साथ निकलता है। तो अगर दो से तीन बार सरसों तेल का नस्य लेते हैं तो जो बलगम बनता है, जिस बलगम में जो virus bacteria चिपका हुआ है वह कंठ तक ही रहता है, वह आपके श्वसन मार्ग तक नहीं पहुंचेगा और वो निकल जाएगा। कहीं बाहर जाते हैं तो आने के बाद नस ले लिया करिए या कम से कम सुबह शाम तो ज़रूर नस लीजिए। तीसरा काम करना है आपको कि चार लौंग और दो गोल मिर्ची मुंह में रख के उसको चबाना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको पता है कि लौंग एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी का होता है, साथ में यह एक्सपेक्टोरेंट नेचर का होता है। जो बलगम आपके कंठ में है वो अंदर नहीं जाएगा, बाहर निकल जाता है और इससे जो भी virus bacteria आपके जो कंठ में है वो बाहर निकल जाएगा और श्वसन मार्ग तक नहीं पहुंचेगा। पाँच साल से ऊपर और दस साल से नीचे के बच्चों के लिए एक काली मिर्च और दो लौंग का यूज करना है। एडल्ट के लिए दो काली मिर्च और चार लौंग का प्रयोग करना है। में खराश आता है या कुछ भी डिफ़िकल्टी होता है तो आपको गार्गल करना है। स्फटिका भस्म घर में रखिए या फिटकरी, उसमें से एक पिंच आप एक गिलास पानी में डाल लीजिए और एक चम्मच सेंधा नमक, वो उसको थोड़ा सा लुकवाम कर करके उसका ही गार्गल करिए। हमारे शरीर को हमेशा कोई ना कोई virus bacteria से इन्फेक्शन होते रहता है और हमारा शरीर रिकवरी करते रहता है। तो इस तरह से आपको करना है। अगर आप हमेशा एसी में ही रहते हैं तो कम से कम आधे घंटा सन का एक्सपोज जरूर करिए कि लाइट से अच्छा कोई स्टेरिलाइजर नहीं हो सकता है। तो अगर सन का एक्सपोज करते हैं तो विटामिन डी का संश्लेषण होता है और आपके जो इम्यून सिस्टम है वो डेवलप होता है। लेकिन जो लोग बाहर काम करने वाला है, जो बाहर जाते हैं, उनको एडिशनल टाइम निकाल के नहीं करना है। ये स्पेशली सनबाथ उनको करना है जो हमेशा एसी में रहते हैं। और ऐसी स्थिति में इस चीज़ को अगर हम अपनाते हैं तो अपने आप को संक्रमित होने से बचा सकते हैं। और संक्रमण हो भी जाता है तो जो virus है वो रेप्लिकेट फास्ट नहीं करेगा और हमारा जो ऑर्गन्स है उसको डैमेज नहीं करेगा। ये सब जानकारी हमारे पूर्वजों का था और वो लोग ऐसा करके खुद को बचाते।